नमस्कार, The News देख रहे हैं, मैं हूं आपके साथ अर्जुन खजूरिया। बस अब कुछ ही घंटों का समय बाकी रह गया है जब तीसरी बार प्रधानमंत्री पद की शपथ लेंगे Narendra Modi और कहेंगे मैं नरेंद्र दामोदर दास Modi. जी हां, इसका बेसब्री से इंतजार है और सोशल मीडिया पर भी कई सारी चीजें चल रही है। लेकिन इसी बीच आपको बता दें कि विपक्ष जो है वो इतना ज्यादा बौखलाया हुआ है कि अभी भी वो कह रहा है कि नहीं बनेगी सरकार, ये सरकार टूट जाएगी। ना जाने ख्याली पुलाव जो है कब विपक्ष के सपने से बाहर निकलेंगे। एक तरफ तो कहते हैं ठीक है हम जो है विपक्ष में बैठने के लिए तैयार हैं, हमारे पास जो है उतना नंबर नहीं है, और दूसरी तरफ कहते रहते हैं कि देखिए तो सरकार गिर जाएगी। अब इसमें अगली बारी है पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री mamata banerjee की। जी हां, आपको बता दें अब शपथ से कुछ घंटे पहले ही mamata banerjee ने क्या कहा है। उन्होंने कहा है कि गिर जाएगी NDA सरकार। तो mamata banerjee, आप जो कह रही हैं कि गिर जाएगी NDA सरकार, पहले तो आप ये स्पष्ट रूप से बता दें कि आप जो है संपूर्ण तरीके से इस आईएनडीआईए अलायंस में थी या फिर नहीं थी, क्योंकि अगर आप इस अलायंस में थी तो वहां पर Congress के साथ कोलिशन क्यों नहीं हुआ, क्यों Congress और टीएमसी आमने सामने लड़ी, क्यों आज भी लोकसभा में जो नेता प्रतिपक्ष रहे अधीर रंजन चौधरी वो आज भी टीएमसी के खिलाफ जो है बुलंद आवाज में अभी भी लगातार जो है आपकी तानाशाही के खिलाफ आवाज उठाते रहे हैं। और किस गठबंधन की आप बात कर रहे हैं? NDA के लिए आप कह रहे हैं कि NDA गिर जाएगी। देख लीजिए दो दिन पहले जब leader of the house elect करना था और उस समय बाकी जो NDA के घटक दल वहां पर मौजूद थे उन्होंने किस हिसाब से प्रधानमंत्री का स्वागत किया और जो जो बातें कही हैं उससे जरूर विपक्ष के मंसूबों पर पानी फिरा है। लेकिन एक बार अपने गिरेबान में झांक करके देखिए, वो कहा जाता है ना, एक कहावत पहले भी मैंने कही थी कि जिनके खुद के घर शीशे के हों उनको पड़ोसियों के घर पर पत्थर नहीं मारना चाहिए। यही हालत इस समय विपक्षी गठबंधन की भी है। aam aadmi party ने तो क्लियर कर दिया हमारा गठबंधन यहीं तक था, गठबंधन तोड़ दिया उन्होंने Delhi और हरियाणा में। आपकी क्या बात की जाए, आप तो पहले ही अलग थे, फिर कह रहे बाहर से हम सपोर्ट कर रहे हैं, ये कैसा गठबंधन है? फिर BJP वाले बोलते हैं कि ये गठबंधन नहीं बल्कि ये ठगबंधन है, ये आपको नाम दिया गया है यहां पर। बहरहाल उन्होंने कहा NDA को जो है निशाने पर लिया और कहा कि ये सरकार ज्यादा दिन नहीं चलेगी। वो कहा जाता है कि रस्सी तो जल गई लेकिन बल नहीं गया, वही कहानी है mamata banerjee की। उनतीस सांसद हैं आपके और बातें देखो कि ये तो टूट जाएगा, हम सरकार बना लेंगे। ना तो आपके पास आंकड़ा है, जोड़ तोड़ भी लोगे तो कहां से पूरा कर लोगे, क्योंकि वो इस समय स्ट्रांगली NDA के घटक दल इस समय जो है Modi जी के साथ नजर आ रहे हैं। और आपके अंदर खुद के अंदर तो एकजुटता है नहीं, वो तो पहले दिन से ही देखने को मिल रहा है। मैं जनता को यह भी बता दूं कि पिछले साल जब ये गठबंधन बना था उस समय जब पहली मीटिंग हुई, दू-, दूसरी मीटिंग हुई, तो क्या कहा गया था कि हम अपना लोगो लाएंगे, हम जो है अपना ऑफिस खोलेंगे, जो है कॉमन ऑफिस खोला जाएगा Delhi के अंदर, बहुत सारी बातें कही थी।
जितना जल्दी ये लोग घर वापस जाए इतना ठीक है।
और हम ये लेकिन जुमला तो बहुत है, वो पेपर भी सबूत करता है लगता है, वो काम पे लगा है, थोड़ा तो टाइम लगेगा उसको पेपर, जुमला पेपर उसको क्लियर करने के लिए। इसी के लिए मैं सॉरी, हम ये जो गवर्नमेंट पूरा अनडेमोक्रेटिकली, अनकॉन्स्टिट्यूशनली, इलीगली गवर्नमेंट बना रहे हैं, हम उसको शुभकामना नहीं दे सकता है। I am sorry for that. हमका शुभकामना देश के लिए रहेगा कि let us hope for the best for the future. हम एमपी लोगों को रिक्वेस्ट करने चाहेंगे, जो भी पार्टी है आपका आपका पार्टी को मजबूत बनाओ। ये तो फिर कोशिश कर दिया ना, इसको पार्टी तोड़ो उसको पार्टी तोड़ो। अभी BJP को समझना है कि इसको पार्टी तोड़ना अच्छा काम मत करो, पहले आपका पार्टी तोड़ जाएगा, हमने नहीं तोड़ेंगे, आपका अंदर से ही जाएगा। आपका अंदर का सब आदमी खुश नहीं है, ये हम दिख रहा है। मेरे को यही बात कहना था।
एक साल हो गया, चुनाव भी हो गया, ना तो आज तक वो India अलायंस का कोई लोगो सामने आया है, ना कोई ऑफिस किसी को दिखा, चुनाव भी खत्म हो गया और अब सरकार भी बनने जा रही है, बस कुछ घंटे बाकी रह गए हैं। बहरहाल इसके अलावा अगर बात की जाए तो क्या कहा यहां पर उन्होंने कहा, mamata banerjee ने जो दावा किया कि कुछ ही दिनों में कई BJP नेता पार्टी छोड़ सकते हैं, कई BJP के नेता बहुत परेशान और नाखुश हैं, ये सरकार अधिक दिन नहीं चलेगी। कौन से नेता हैं जरा नाम भी आप बता दीजिए। केवल जो है आकर के हवा हवाई फायर बातें करने से जो है यहां पर सरकारें नहीं चलती, आंकड़ा देना पड़ता है। और NDA केवल हवा में बातें नहीं कर रही है, सभी का साथ में सिग्नेचर है, मीटिंग हुई है, राष्ट्रपति को जाकर के जब बताया है कि हमारे पास बहुमत है, जो दो सौ बहत्तर का आंकड़ा पार करना है, हमारे पास दो सौ बानवे से ऊपर का आंकड़ा है और सभी साथ में, सभी ने जो है साथ में जाकर के समर्थन किया है। लेकिन यहां पर mamata banerjee को देखो, हवा में बातें करनी है कि कई BJP नेता नाखुश चल रहे हैं, परेशान हैं, ये सरकार अधिक दिन नहीं चलेगी। थोड़ा अपने गिरबान में भी झांक करके देख लीजिए कि India अलायंस आखिरकार कब तक टिकेगा, कितने दिन और टिकेगा। बहरहाल शपथ समारोह की बात की जाए तो क्या कहा यहां पर CM mamata banerjee ने? उन्होंने कहा कि ना तो निमंत्रण मिला है और ना शपथ ग्रहण में जाएंगी, मिल भी जाएगा तो शपथ ग्रहण में नहीं जाएंगी। मत आइए, आपके ना आने से क्या होगा, शपथ ग्रहण जो होना है वो होगा ही। बुलाया तो राम मंदिर में भी था प्राण प्रतिष्ठा समारोह के समय, उस समय भी इन्होंने बड़ी बड़ी बातें कही, नहीं हम नहीं जाएंगे, हम वहां पर नहीं पहुंचेंगे। Congress ने भी कहा, क्या हुआ, प्राण प्रतिष्ठा हुई, मंदिर का उद्घाटन हुआ, मंदिर खुला, आपके नहीं आने से किसी को फर्क नहीं पड़ने वाला है। लेकिन जनता सब चीजें देखती है कि जहां पर विपक्ष को भी शामिल होना चाहिए, ये एक ऐसा विपक्ष देश को मिला है कि वहां पर भी शामिल नहीं होता है, क्योंकि अब ये रिजल्ट जो जनता ने दिया है उसको तो सर माथे पर लगा करके जाना चाहिए वहां पर कि ठीक है सरकार नहीं बन पाई, लेकिन संविधान की बड़ी बड़ी बात करते हैं, संविधान की दुहाई देते हैं, तो जाना चाहिए वहां पर, क्योंकि संविधान ने ही जो है ये सब चीजें दी हैं। मल्टी पार्टी सिस्टम है, जो डेमोक्रेसी है, लोकतंत्र है, इसमें शामिल होना चाहिए। लेकिन नहीं, अपने आप को अपना ईगो इतना बड़ा है इन लोगों का, इनको लगता है कि हमसे बढ़कर तो कोई है नहीं। खैर जनता है, जनता ने वो जवाब फिर से दिया है इस चुनाव में। बेशक BJP की सीटें कमाई हैं दो सौ बहत्तर से, लेकिन जो NDA जो अलायंस है वो सरकार बना रहा है, दो सौ बानवे से ऊपर का आंकड़ा है उनके पास। बहरहाल उन्होंने कहा कि हमें शपथ ग्रहण समारोह में कोई न्योता नहीं मिला है, हम राजनीतिक स्थिति पर नजर बनाए हुए हैं, जैसा जनादेश आया है उसके बाद Narendra Modi को PM नहीं बनना चाहिए। तो mamata banerjee, आप ये बता दीजिए, आप कह रहे हैं कि Narendra Modi को प्रधानमंत्री नहीं बनना चाहिए, क्यों नहीं बनना चाहिए, किसे बनना चाहिए? अच्छा ये बता दीजिए, आज यहां पर सवाल मैं खड़ा कर रहा हूं mamata banerjee से, किसे PM बनना चाहिए? जिसके पास 240 सीटें हैं, जिस पार्टी के पास 543 में से, क्या उस पार्टी का प्रधानमंत्री होना चाहिए या उस पार्टी का प्रधानमंत्री होना चाहिए जिसके पास निन्यानवे सीटें हैं? 240 बढ़ा कि निन्यानवे? कहां चली गई है राजनीतिक समझ? या आप खुद प्रधानमंत्री बनना चाह रही हो उनतीस सीटें लेकर के? अजीब विडंबना है। जो पार्टी 240 सीटें लेकर के आती है उनके लिए कहते हैं कि Narendra Modi को प्रधानमंत्री नहीं बनना चाहिए। मल्टी पार्टी सिस्टम है इस देश का, राजनीति में इतनी पुरानी आप हैं और बातें इनकी सुनेगा कोई तो ऐसा लगता है जैसे अभी राजनीति में आए हैं, कुछ पता ही नहीं है राजनीति के बारे में। बहरहाल तो यहां पर यह कहा गया उनकी तरफ से कि Narendra Modi को नहीं बनना चाहिए प्रधानमंत्री। और भी चीजें उन्होंने कही हैं, सीए को लेकर भी कही हैं। उन्होंने कहा कि इंडिया अलायंस ने जो है अभी सरकार बनाने का दावा नहीं किया है, इसका मतलब ये नहीं है कि हम लोग आगे ऐसा नहीं करेंगे। अरे इंडी गठबंधन बचेगा तो ही तो आप करेंगे। aam aadmi party तो पहले ही हट गई आपसे, कुरुक्षेत्र की हार का ठीकरा भी फोड़ दिया Congress पार्टी पर कि Congress ने हरवाया हमको। तो India अलायंस बचेगा ही नहीं, कुछ दिन की कहानी है, अभी सरकार बनी नहीं थी तभी से टूटना शुरू हो गया। तो आप किस हिसाब से 230 232 का आंकड़ा लेकर के कह रहे हैं कि हम सरकार बनाएंगे? आपसे ज्यादा अकेले BJP के पास आंकड़ा है इस समय। बहरहाल सीए को लेकर फिर उन्होंने कहा है, मेरे को लगता है इनका फेवरेट टॉपिक है, लागू हो गया, बंगाल में लोगों को नागरिकता मिलने लगी जो आए थे 2014 से पहले। लेकिन देखिए mamata banerjee कह रही हैं कि इसको रद्द करना ही होगा, सरकार बना लेते और रद्द कर लेते, सरकार आप नहीं बना पाए, आपके पास मौका था। यही तो है लोकतंत्र की खूबसूरती, मौका था, चुनाव आए पांच साल के बाद, और मिलकर के गठबंधन में आप सब लड़े भी और आपने पूरा अपना कैंपेन भी चलाया, सीए को रद्द करेंगे। आपके जो लेफ्ट के साथ ही साथ में थे उन्होंने तो ये तक कह दिया परमाणु बम निष्क्रिय कर देंगे, लेकिन जनता ने आपको मैंडेट नहीं दिया, India अलायंस को मैंडेट नहीं दिया, NDA को मैंडेट दिया है, इसीलिए अब रद्द नहीं होगा। अब इसको कह देना कि रद्द करेंगे, ये केवल ख्याली पुलाव है जनता के सामने, केवल जो है ये जनता के साथ धोखा करने वाली बात है जो ये कह रही हैं। आगे कह रहे हैं हम संसद में मांग उठाएंगे और मैं माफी चाहती हूं, लेकिन गैर संवैधानिक गैर कानूनी पार्टी को सरकार बनाने के लिए मैं शुभकामनाएं नहीं दे सकती हूं। ये जनता को आप गाली दे रहे हैं जो आप कह रहे हैं कि गैर संवैधानिक पार्टी को मैं शुभकामनाएं नहीं दे सकती। जिस पार्टी को आप गैर संवैधानिक पार्टी बता रहे हैं, हमारा मल्टीलेटरल सिस्टम है, मल्टी पार्टी सिस्टम है, डेमोक्रेसी में 543 में से 240 सीटें अकेले वो पार्टी लेकर के आई है और उसके बाद दूसरे नंबर पर जो पार्टी है उसके पास केवल 99 सीटें हैं, 100 का आंकड़ा भी टच नहीं किया है। तो आपको जनता के मैंडेट का स्वागत करना होगा, एक्सेप्ट करना होगा। जैसे BJP ने उनकी जो सीटें कम हुई बंगाल में एक्सेप्ट किया उन्होंने कि हाँ हमारी ये आ, कम हुई है, हम मंथन करेंगे, जनता से कैसे विश्वास कम हुआ, हम उस पर जो है आने वाले समय में उसको ठीक करेंगे। तो इसको एक्सेप्ट करना है तो वो भी BJP से सीखिए। बहरहाल ये कहा गया, आगे कह रहे हैं कि अपनी पार्टी को मजबूत बनाएं, हम आपकी पार्टी नहीं तोड़ेंगे, लेकिन आपकी पार्टी में अंदर से टूट होगी, आपकी पार्टी में लोग खुश नहीं है। ठीक है, दूसरों के लिए जो भी कहना mamata banerjee कह सकती हैं, लेकिन सच्चाई यही है कि थोड़ी देर बाद PM Modi शपथ लेने जा रहे हैं तीसरी बार, और विपक्ष जो है उनकी बातें आपको हमने सुनाई, mamata banerjee की बातें सुनाई कि किस तरीके से बौखलाहट साफ तौर पर नजर आ रही है। अब आपका क्या कहना है इस पूरी खबर पर, आप जरूर हमारे कमेंट बॉक्स में शेयर करें और बने रहे The News के साथ। धन्यवाद।